Hello friends, welcome to my channel. आज हम bhindi gosht बनाएंगे। तीन प्याज दरमियाने कटे हुए। अब इसमें ऑयल डालिए जितनी आपको ज़रूरत है और प्याज को हल्का ब्राउन होने तक फ्राई करें। अब इसमें चिकन ऐड करें, इसको भी हम हल्का ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। दो टमाटर दरमियाने कटे हुए। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लें। उसके बाद हमने हरी मिर्ची पेस्ट डालना है एक चम्मच, लाल मिर्ची एक चम्मच क्रश की हुई, सूखा धनिया एक चम्मच, हल्दी एक चम्मच, नमक हस्ब ज़रूरत जितनी आपको ज़रूरत हो, और इसको अच्छे से मिक्स कर लें और 10 से 15 मिनट के लिए इसको हम अच्छे से फ्राई करेंगे। हल्का सा इसमें पानी डालेंगे और इसको गोश्त को हम गलने के लिए दम देंगे पाँच मिनट के लिए। और पाँच मिनट के बाद हम इसको अच्छे से भुनाई करेंगे 10 से 15 मिनट के लिए, ताकि गोश्त अच्छे से गल जाए और भुनाई भी अच्छे से हो जाए। ये हमारी भुनाई भी हो गई है और चिकन भी रेडी है। और इसमें bhindi ऐड करेंगे। अब इसको अच्छे से मिक्स करें और पाँच से दस मिनट के लिए इसको फ्राई करें। ये हमारी bhindi तैयार है, चिकन bhindi। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी बनी हुई अच्छी लगी होगी।